Hello everyone, welcome back to this channel. आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं class 2 में बच्चों को hindi vayakaran में मात्राओं को कैसे पढ़ाया जाता है और किन worksheet के साथ बच्चों की प्रैक्टिस कराई जाती है। अगर आपके बच्चे class 2 में हैं और आप बच्चों को मात्राएं की प्रैक्टिस कराना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा एंड तक देखें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके वीडियो अदर पेरेंट्स के साथ शेयर जरूर करें। तो बच्चे जब class 2 में आते हैं तो बच्चों को हिंदी के व्याकरण में यानी कि हिंदी के ग्रामर में जो सबसे पहला चैप्टर पढ़ाया जाता है वो होता है मात्राएं। बच्चों को मात्राएं क्या होती हैं ये समझाया जाता है। तो आप बच्चों को कैसे समझाएं, सबसे पहले आप बच्चों को बताएं कि वर्ण दो प्रकार के होते हैं। वर्ण होता है ना जो हम अक्षर कहते हैं, तो वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। एक होता है स्वर वर्ण और एक होता है व्यंजन वर्ण। ये दो तरह के वर्ण होते हैं, ये बच्चों को समझाया जाता है। अब बच्चों को बताएं कि स्वर वर्ण क्या होते हैं। तो स्वर वर्ण जो होते हैं वो अ से लेके ओ तक के, अ तक के जो भी वर्ण होते हैं, जैसे अ आ इ ई, ये जो बच्चे ने पढ़ा है, ये वर्ण स्वर वर्ण कहलाते हैं। और कितने स्वर वर्ण होते हैं, 11 स्वर वर्ण होते हैं, यानी कि अ से लेके औ तक 11 स्वर वर्ण होते हैं। उसी तरह से व्यंजन वर्ण होता है, तो व्यंजन वर्ण के अंदर कौन कौन से वर्ण आते हैं, जैसे क से लेके प फ ब म तक जो होते हैं ना वर्ण, उसे हम व्यंजन वर्ण कहते हैं। और ये कितने होते हैं, ये होते हैं 33 व्यंजन वर्ण, यानी कि कितने स्वर वर्ण होते हैं, 11, और व्यंजन वर्ण होते हैं 33। तो ये बच्चों को सबसे पहले मात्राओं में पढ़ाने से पहले बच्चों को ये बताया जाता है कि स्वर और व्यंजन वर्ण क्या होता है। एक बार बच्चों को जब आप वर्णों के बारे में समझा दें तब आप बच्चों को ये बताएं कि मात्रा किसे कहते हैं। तो वो बच्चों को आप कैसे समझाएंगे, जैसे यहाँ लिखा है व्यंजन के साथ स्वर मिलाते समय जो चिन्ह जोड़ा जाता है उसे ही मात्रा कहते हैं। यानी कि कोई भी व्यंजन के साथ अगर आपको स्वर मिलाना है तो उसके लिए आप एक चिन्ह को यानी कि एक साइन को जोड़ते हैं, तो उसी साइन को हम यानी कि उसी चिन्ह को हम क्या कहते हैं, मात्रा कहते हैं। इसे बच्चों को आप एग्जाम्पल के थ्रू समझाएं। जैसे यहाँ पे लिखा है क, क क्या है, व्यंजन हो गया ना, इसके साथ हम जोड़ रहे हैं स्वर। स्वर कौन सा स्वर जोड़ रहे हैं, आ का स्वर जोड़ रहे हैं, लेकिन उसके लिए हम एक चिन्ह डाल रहे हैं जो कि है आ की मात्रा। तो इसको अगर हम इस व्यंजन के साथ जोड़ देते हैं तो हमें एक नया शब्द मिल जाता है, यानी कि क के साथ अगर हम आ की मात्रा जोड़ेंगे तो बनता है का। उसी तरह से यहाँ पे क, अगेन क के साथ हम जोड़ रहे हैं यहाँ पे उ स्वर को। उ स्वर को डायरेक्ट नहीं जोड़ रहे हैं, उसका एक चिन्ह यानी कि उसकी मात्रा का यूज कर रहे हैं। तो ये है उ की मात्रा, तो क के साथ छोटी उ की मात्रा मिलती है तो बनता है कु। उसी तरह से कोई भी वर्ण ले सकते हैं, जैसे ये न है, न के साथ छोटी ई की मात्रा बनता है नी। तो ये क्या है, ये जितने हैं ये व्यंजन हो गए। ये जो भी हम स्वर जोड़ रहे हैं के चिन्ह को हम यूज कर रहे हैं, यानी कि स्वर के चिन्हों को यूज कर रहे हैं, जिसको हम कहते हैं स्वर की मात्रा। तो यहाँ पे हमने स्वर की मात्रा जोड़ दिया, तो व्यंजन और स्वर की मात्रा को जोड़ते हुए हमें क्या मिलता है, स्वर के साथ व्यंजन। तो इस तरह से आप बच्चों को समझा सकते हैं। बच्चों को एक बार आप स्वर, व्यंजन और स्वर की मात्रा समझा दें, तब बच्चों को आपको ये भी बताना है कि अ को छोड़कर सभी स्वरों की मात्राएं होती हैं, यानी कि अ की कोई अपनी मात्रा नहीं होती है। अ जो है वो हर व्यंजन के साथ जुड़ा हुआ ऑलरेडी रहता है।
जो मात्राएं स्टार्ट होती हैं वो आ की मात्रा से शुरू होती हैं। तो आपको बस ये बोलना है कि अ की कोई अपनी मात्रा नहीं होती है, ये बच्चों को आपको समझाना है। नेक्स्ट आपको ये भी बताना है कि व्यंजन के साथ स्वर मात्रा के रूप में जुड़ता है, यानी कि व्यंजन जब होता है ना क से लेके प फ व म तक, उसके साथ हम जो स्वर होता है उसको कैसे जोड़ते हैं, उसकी मात्रा के साथ, यानी व्यंजन के साथ हम स्वर को मात्रा के रूप में जोड़ते हैं। तो ये बच्चों को आपको समझाना है। इसी तरह से बच्चों को Class 2 में जब मात्राएं पढ़ाई जाती हैं तो इस तरह से बेसिक जो नॉलेज है मात्राओं का, जो बेसिक ज्ञान है वो बच्चों को दिया जाता है। फिर प्रैक्टिस वर्कशीट, यह है पहला वर्कशीट, यहाँ लिखा है स्वरों को मात्राओं से मिलाओ। यहाँ पे एक तरफ बच्चों को कुछ स्वर लिख के दिए गए हैं और दूसरी तरफ उनकी मात्राओं को बच्चों को पहचानना है और उनकी मात्राओं से बच्चों को स्वरों को मिलाना है। इस तरह से बच्चों को आप बहुत अच्छे से हर एक स्वर की जो मात्रा होती है उसका अच्छे से प्रैक्टिस करा सकते हैं। जैसे ये है ओ, ओ स्वर की मात्रा बच्चों को इस साइड में ढूंढना है जो कि है ये, तो इसके साथ मिला देंगे। नेक्स्ट है आ, आ स्वर की मात्रा कहाँ है, यहाँ पे, तो इसके साथ मिला देंगे। ये है छोटी ई, छोटी ई की मात्रा यहाँ पे ढूंढना है, जैसे कि यहाँ पे है लेफ्ट साइड से उठा हुआ रहता है तो इससे मिला देंगे। नेक्स्ट है ये कौन सी मा-, ये कौन सा स्वर है, ये है बड़ा ऊ, तो बड़ा ऊ कहाँ है, यहाँ पे है उसकी मात्रा, तो इसके साथ मिला देंगे। ये है ए, तो ए की मात्रा कहाँ है, यहाँ पे, तो इसके साथ मिला देंगे। नेक्स्ट है ये है अंग, अंग की मात्रा। तो इस तरह से बच्चों को आप मात्राओं को की पहचान करने की प्रैक्टिस करा सकते हैं। अब ये है दूसरा प्रश्न, यहाँ लिखा है दिए गए वर्णों को जोड़कर बनने वाले रूप को लिखें। यहाँ पे बच्चों को कुछ वर्ण दिए गए हैं, इनको जोड़कर कौन सा नया जो वर्ण है या उसका रूप है वो बनेगा, ये बच्चों को लिखना है। जैसे देखिए यहाँ पे पहला है न और जोड़ ए, न है व्यंजन और ये क्या है, ये है स्वर, तो इसको अगर हम जोड़ेंगे तो कौन सा नया रूप बनेगा, तो न के साथ हम ए की मात्रा को लिखेंगे, तो ए की मात्रा कैसे लिखते हैं, इस तरह से, तो बन जाएगा ने। उसी तरह से नेक्स्ट है प के साथ छोटी ई, तो प लिख देंगे पहले और छोटी ई के लिए हम इसकी मात्रा को लिखेंगे, तो छोटी ई की मात्रा कैसे लिखते हैं, इस तरह से लेफ्ट साइड से जोड़ा जाता है ऊपर की तरफ, तो ये हो जाएगा पी। उसी तरह से नेक्स्ट है च जोड़ ओ, तो च जोड़ ओ की मात्रा लगा देंगे, तो च के साथ हम ओ की मात्रा कैसे लिखते हैं, इस तरह से, तो बन जाएगा चो। इस तरह से आप बच्चों को लिखने के लिए दें। उसी तरह से नेक्स्ट है क जोड़ अंग, तो क जोड़ अंग लिख देंगे तो क्या रूप बनेगा, कंग, यानी कि क के साथ हम अंग की मात्रा को जोड़ेंगे। उसी तरह से नेक्स्ट है ट के साथ हम आ को जोड़ेंगे, यानी कि आ स्वर को तो बनेगा ट के साथ आ की मात्रा, तो बनता है टा। उसी तरह से नेक्स्ट है ह के साथ छोटा उ, तो ह के साथ हम छोटा उ की मात्रा जोड़ेंगे तो बनता है हु। उसी तरह से ब के साथ बड़ी ई, तो ब के साथ हम बड़ी ई जोड़ेंगे तो बन जाएगा बी। तो इस तरह से आप बच्चों को वर्णों को और स्वर को दे सकते हैं और उनकी मात्रा को जोड़ के कौन सा रूप बनेगा वो बच्चों को लिखने के लिए देके बच्चों को मात्रा की भी प्रैक्टिस करा सकते हैं। अब यह है तीसरा प्रश्न, यहाँ लिखा है, चित्रों के नाम में आने वाले स्वर की मात्रा पर गोला लगाएं। यहाँ पे बच्चों को कुछ चित्र दिए गए हैं, चित्र के नाम को बच्चों को समझना है। हर चित्र के नाम में कुछ ना कुछ स्वर की मात्रा को हम यूज करते हैं उन स्वर की मात्रा को बच्चों को दिए गए ऑप्शन में से पहचानना है और गोला करना है। जैसे देखिए यहाँ पे पेड़ है ना, तो पेड़ हम जब लिखते हैं तो उसमें कौन सी मात्रा, स्वर के कौन सी मात्रा यूज होता है, एक ही मात्रा। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन है, इसमें से एक ही मात्रा कहाँ है, ये है, तो इसे बच्चों को इस तरह से गोला कर देना है। उसी तरह से ये क्या है, ये है पैर। तो जब पैर बोलते हैं तो उसमें कौन सी मात्रा का प्रयोग होता है, पैर के नाम में जब हम पैर लिखते हैं तो ए की मात्रा, तो ए की मात्रा यहाँ है, इसे गोला कर देंगे। ये है गदा, तो गदा जब हम लिखते हैं तो उसमें आ की मात्रा आ रहा है, यानी कि ये, तो इसे हम गोला कर देंगे। उसी तरह से ये है झंडा, तो झंडा जब हम बोलते हैं तो उसमें अंक की मात्रा आता है ना, स्वर की अंक की मात्रा का यूज होता है, तो इसे हम गोला कर देंगे। उसी तरह से ये है मछली, तो मछली जब हम बोलते हैं तो उसमें कौन सी मात्रा का यूज होता है, बड़ी ई स्वर की मात्रा, तो यहाँ पे बड़ी ई कौन सा है, ये वाला, तो इसे हम इस तरह से गोला कर देंगे। इसी तरह से बच्चों को आप और कई सारे चित्र बना के और बच्चों को इस तरह से मात्राओं को पहचानने के लिए दे सकते हैं और बच्चों को मात्राओं की प्रैक्टिस करा सकते हैं। ये है चौथा प्रश्न, यहाँ लिखा दिए गए वर्णों में स्वर की मात्रा लगा बारह खाड़ी लिखें। यहाँ पे बच्चों को वर्ण दिए गए हैं, इन वर्णों को बच्चों को इन वर्णों के साथ स्वर की मात्रा को लगा के बच्चों को बारह खाड़ी लिखनी है। तो बारह खाड़ी बच्चों को class 1 में भी बच्चों को पढ़ाया जाता है, उसी तरह से class 2 में बच्चों को मात्राएं जब पढ़ाई जाती हैं तब इसकी प्रैक्टिस कराई जाती है। जैसे देखिए प है ना, तो प के साथ हम आ की मात्रा जोड़ेंगे तो बन जाएगा पा, फिर छोटी ई की मात्रा बनता है पी, बड़ी ई की मात्रा बनता है पी, उसके बाद री की मात्रा बनेगा प्री, उसके बाद उ की मात्रा छोटा उ तो बनता है पू, बड़ा उ तो बनेगा पू, ए की मात्रा तो बनेगा पे, फिर ए की मात्रा जोड़ेंगे तो बन जाएगा पै, ओ की मात्रा जोड़ेंगे तो बनेगा पो, उसके बाद औ की मात्रा तो बनता है प, उसके बाद अंग की मात्रा बनेगा पंग और अह की मात्रा बनता है पह। तो इसी तरह से हम बारह खड़ी लिखते हैं। आप बच्चों को कई सारे वर्णों को साथ बच्चों को बारह खड़ी स्वर की मात्राओं को जोड़ के वर्णों के साथ बच्चों को लिखने के लिए दे सकते हैं। इससे भी बच्चों की मात्राओं की प्रैक्टिस बहुत अच्छी होती है। यह है पांचवा प्रश्न, यहाँ लिखा दिए गए शब्दों में से स्वर मात्राओं को पहचान कर स्वर को लिखें। यहाँ पे बच्चों को कुछ शब्द दिए गए हैं, अब इन शब्दों में बच्चों को स्वर की मात्राओं को लगा के दिया गया है, तो बच्चों को ये समझना है कि इन शब्दों में कौन से स्वर की मात्राओं को जोड़ा गया है, उस स्वर को बच्चों को इधर पे लिखना है जगह पे। तो जैसे यहाँ पे देखिए पहला है गोल, तो गोल में कौन से स्वर की मात्रा का यूज हुआ है, ओ की मात्रा, तो ओ की मात्रा का स्वर हमें यहाँ लिखना है, यानी कि ओ इस तरह से। उसी तरह से नेक्स्ट है बादल, तो बादल शब्द में कौन से मात्रा का प्रयोग हुआ है, आ की मात्रा का, तो यहाँ पे हम आ स्वर लिख देंगे। उसी तरह से नारियल में कौन से मात्रा का प्रयोग हुआ है, आ की मात्रा है और छोटी ई की मात्रा है, तो हम यहाँ लिखेंगे आ और छोटी ई की मात्रा। उसी तरह से नेक्स्ट है वृक्ष, वृक्ष में कौन सी मात्रा का यूज हुआ है, री की मात्रा, तो री भी स्वर है ना, तो इसे हम यहाँ पे लिख देंगे री स्वर का मात्रा का प्रयोग हुआ है। उसी तरह से नेक्स्ट है कौवा, कौवा में औ की मात्रा का प्रयोग हुआ है, तो यहाँ लिखेंगे औ और यहाँ पे आ की मात्रा का प्रयोग हुआ है तो आ लिख देंगे। उसी तरह से नेक्स्ट है अंडा, अंडा में कौन सी मात्रा का प्रयोग हुआ है, अंग की मात्रा, और उसी तरह से आ की मात्रा, तो यहाँ लिख देंगे। उसी से नेक्स्ट है बाजू, तो बाजू में आ की मात्रा का प्रयोग हुआ है और बड़ा ऊ की मात्रा, तो यहाँ लिख देंगे। उसी जैसे गुलाब है, तो गुलाब में किसकी मात्रा का यूज हुआ है? ऊ, छोटा ऊ और आ की मात्रा, तो यहाँ लिखेंगे छोटा ऊ और आ की मात्रा। तो इस तरह से भी बच्चों को आप मात्रा की प्रैक्टिस करा सकते हैं। ये है छठा प्रश्न, यहाँ लिखा है वर्णों को स्वर के साथ जोड़ सही शब्द बनाओ। यहाँ पे बच्चों को कुछ वर्ण दिए गए हैं और बच्चों को स्वर के साथ उसे जोड़ना है और एक सही शब्द बनाना है। देखिए जैसे पहला है श जोड़ ए जोड़ र, तो यहाँ पे हम सबसे पहले स लिख देंगे। स तो व्यंजन हो गया और यहाँ पे स्वर क्या है? ए है, तो ए तो हम नहीं लिखेंगे, इसका हम मात्रा का प्रयोग करेंगे। तो स के साथ हम ए की मात्रा जोड़ेंगे तो बन जाएगा से और जोड़ र तो बनता है शेर। तो ये कौन सा शब्द है? शेर है। उसी तरह से नेक्स्ट है ब जोड़ छोटा उ जोड़ आ, तो बन जाएगा ब के साथ छोटा उ जोड़ देंगे तो बनता है बू और आ जोड़ देंगे तो बन जाएगा बुआ। इस तरह से नेक्स्ट है म जोड़ ए, तो यहाँ हम लिखेंगे म जोड़ ए, मैं, और न जोड़ आ तो बनता है नाम, यानी कि मैना। उसी से नेक्स्ट है ब जोड़ ए तो बनेगा बै और ल तो बन जाएगा बैल, यानी कि ये शब्द कौन सा है? बैल हो गया। उसी से नेक्स्ट है श जोड़ अंक की मात्रा, तो श के साथ हम अंक की मात्रा जोड़ेंगे तो बनेगा शंख और ख तो बन जाएगा शंख शब्द। उसी जैसे नेक्स्ट है न के साथ छोटी ई की मात्रा, तो न के साथ हम छोटी ई की मात्रा जोड़ देंगे तो ये बनेगा नी, और श के साथ आ की मात्रा तो बनेगा सा और जोड़ न, यानी कि निशान। तो इस तरह से भी बच्चों को आप शब्दों को सिखा सकते हैं, नए नए शब्द बनाना, स्वर और व्यंजन दोनों को जोड़ते हुए बच्चों को इस तरह से शब्दों को सिखा सकते हैं। ये भी काफी अच्छा worksheet है जिससे आप बच्चों की मात्रा की प्रैक्टिस करा सकते हैं। ये है सातवां प्रश्न, यहाँ लिखा है दिए गए शब्दों में लगी मात्रा को पहचान स्वर लिखो। यहाँ पे बच्चों को कुछ सेट ऑफ शब्द दिए गए हैं, हर सेट के शब्दों में बच्चों को एक ऐसी मात्रा है जो हर शब्द के साथ जुड़ी हुई है, स्वर की मात्रा। उस स्वर की मात्रा को बच्चों को पहचानना है कि वो कौन से स्वर की है और उस स्वर को बच्चों को दिए गए जगह पे लिखना है। जैसे देखिए पहला है, ये है लीची, खीर, तीर, जीभ। तो ये जितने भी शब्द हैं इसमें एक मात्रा कॉमन है, तो वो कौन सी मात्रा है? बड़ी ई की मात्रा। तो बड़ी ई की मात्रा है, तो इसीलिए यहाँ पे हम बड़ी ई का स्वर लिख देंगे, यानी कि इस तरह से। उसी से जूता, फूल, सूरज। तो इन सारे शब्दों में कौन सी मात्रा कॉमन है, कौन से स्वर की मात्रा यूज की गई है? बड़े ऊ की मात्रा, तो हम यहाँ पे बड़ा ऊ स्वर लिख देंगे। उसी से नेक्स्ट है दिन, पिन, मित्र। तो इसमें कौन सी मात्रा यूज हुई है? छोटी ई की मात्रा। तो यहाँ पे कौन से स्वर का यूज हुआ है, कौन से स्वर की मात्रा का यूज हुआ है? छोटा ई, तो यहाँ लिख देंगे। नेक्स्ट है मोर, चोर, कोयल। तो इन सारे शब्दों में कौन सी मात्रा कॉमन है, कौन से स्वर की मात्रा का यूज हुआ है? ओ की मात्रा। देखिए मोर है, चोर है, कोयल है, तो इसमें ओ की मात्रा का प्रयोग हुआ है, तो हम यहाँ लिख देंगे ओ की मात्रा, यानी कि ओ स्वर। उसी से नेक्स्ट है ताला, माला, गाजर। तो ताला, माला, गाजर में कौन सी मात्रा का प्रयोग हुआ है? आ की मात्रा, यानी कि आ स्वर का। तो यहाँ आ लिख देंगे। नेक्स्ट है कमल, हल, टहल। तो इन तीनों शब्दों में कोई भी मात्रा का प्रयोग नहीं हुआ है, यानी कि इन सब में अ की मात्रा है। तो हम यहाँ पे सिर्फ अ की मात्रा का इस तरह से चिन्ह दिया जाता है, हम ऐसे लिख देंगे। नेक्स्ट है अंदर, पंख, रंग। तो इसमें कौन से स्वर की मात्रा का प्रयोग हुआ है? अंग की मात्रा। तो यहाँ पे हम अंग स्वर लिख देंगे क्योंकि इसका मात्रा का हम इसमें प्रयोग कर चुके हैं। तो इस तरह से भी बच्चों को आप स्वर की मात्राओं को पहचानने के लिए या उनकी प्रैक्टिस कराने के लिए इस तरह की वर्कशीट दे सकते हैं और उन्हें आसानी से प्रैक्टिस करा सकते हैं। तो that's all for today's videos friends. I hope कि आपके बच्चों के लिए ये मात्रा से रिलेटेड जो वर्कशीट है हिंदी की, ये आपके बच्चों के लिए काफी हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वर्कशीट के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.